भगवान के भरो से मत बैठे कापता भगवान हमरे भरो से बैठा जिंदगी में हर कोई कुछ न कुछ करना चाहता है अपने ड्रीम को पूरा करना चाहता है और लोग के जिंदगी में वैलू एड़ करना चाहता है लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमें कुछ करने का मन नहीं करता और हम परिशान हो जाते हैं कि आखिर करे क्या जिन्दगी में आखिर हमें मोटीवेशन कहां से मिले ऐसे ही लोगों के लिला हैं, टोफ फाइब ऐसी हुँगी, चौप को कुछ धंका करने के लिए मोटिवेट करेगी, तो चलिए सुरू करते हैं आप घर से निकल जाओ, आपको पतानि आपको जाना का है, आप बस चलते जाओ, चलते जाओ, ऐसे में आपका साथ क्या होगा, आप बटक जाओगे. जिसमें एक लड़का रहता है उसके जिन्दगी में उसको पता नहीं कलना क्या है लेकिन एक ऐसा फेस उसके जिन्दगी में आता है जो उसके जिन्दगी बतल देता है क्या आप कभी पढ़ाएं मन नहीं लगता क्या आप भी पढ़ते पढ़ते बोर हो जाते हो नमबर फिर पर आती है सुपर ठटी जो कि पटना के आनद कुमार के उपर बेजड है जो कि हर साल 30 बच्चों को लेते हैं और 300 को IIT में टॉप कराते हैं इनके स्टोरी बड़ी जबरदस थे हैं आप जब देखेंगे तो आप इनकी स्टोरी में खो जाएंगे आपको कहीं भी ऐसा नहीं लगए कि आप बोर हो रहे हैं आपको यह बहुत ही इंस्पायर करेगी तो आज ही जाकर इसे देख लें जिसके IIT की अगर आप भी प्रावलम बड़ी है तो आपकी एनरजी छुटी हो ऐसा हो ही नहीं सकता कैसे एक सक्स पुरी पहाड को काट कर रास्ता बना देता है आखिर क्या रिजन होता है वो पहाड काटने का यह मुवी आप देख के पता लगा सकते लेकिन मुवी पहुत ही ज़्यादा अच्छी आपको इंस्पायर करेगी यह रियल इस्टूरी पर बेज़ड है नमबर दो नमबर दो पर आती है उड़ान जो कि एक अच्छी मुवी है जिसके आमडियो रेटिंग है 8.2 की इस्टूरी एक बच्चे की है जो राटर बना जाता है लेकिन उसके पिता उसे इंजीनियर बनाना चाते है इसका एक पोयम है जो मैं आपको सुनाता हूँ चोटी चोटी चितरा ही आदे बिची हुई है लम्हो की लौन पर नंगे पैर उन पर चलते चलते इतनी दूर आ गए हैं कि अब भूल गए हैं जूते कहा होता रहता है जिस तरह पांचों उंगलियों का अलग यूज होता है उसी तरह हर लड़के में कुछ ना कुछ खास ह होता है लेकिन हर कोई पांचों उंगलियों को खेश कर बराबर करने की कोशिश करता है नंबर वन पराती हमारे मूपी तारह जमीन पर जिसकी आयम डूरेटिंगे 8.4 की हाई हो पको यह पांचों मूपी बहुत की अच्छे लगेगी अगर आपने इनमसे कोई एक मूपी द हुआ है